राजस्थान के पूर्व डिप्टी सीएम sachin Pilot ने कहा है कि पिछले साल 25 सितंबर को कांग्रेस विधायक दल की बैठक का बहिष्कार करने वालों के टिकट नहीं रोके हैं। sachin Pilot ने 25 सितंबर की घटना को इशारों में याद करवाते हुए कहा कि उस समय चाहे सोनिया गांधी की अवमानना भी किसी ने क्यों न की हो, लेकिन फिर भी मैं अगर कोई प्रत्याशी जिताऊ है तो पार्टी के हित में मैंने उसका विरोध नहीं किया। इससे बड़ा प्रमाण आपसी मोहब्बत का भला और क्या हो सकता है। पायलट ने गहलोत को टिकट पर जवाब देते हुए कहा कि पिछले साल 25 सितंबर जो घटनाक्रम हुआ, कुछ लोगों पर अनुशासन तोड़ने के भी आरोप लगे थे, लेकिन आज उनका भी खुले दिल से स्वागत किया गया है। आगे उन्होंने कहा कि अब उन पर कार्रवाई हुई या नहीं, ये अलग बात है, लेकिन जिन जिन लोगों का टिकट प्रपोजल आया और अगर वो जीतने वाले उम्मीदवार थे, उनके टिकट फाइनल किए गए हैं। गहलोत के बाद पायलट का जवाब उल्लेखनीय है कि गुरुवार को दिल्ली में सीएम गहलोत ने कहा कि sachin Pilot के समर्थकों के टिकट क्लियर हो रहे हैं, मैंने किसी का विरोध नहीं किया है। इसे जवाब में sachin Pilot ने बिना नाम लिए गहलोत के वफादार मंत्री शांति धारीवाल और महेश जोशी के टिकट का विरोध नहीं किया है। फिलहाल दोनों ही नेता विरोध नहीं करने की बात कह रहे हैं, लेकिन लिस्ट अटकी हुई है। लिस्ट जारी होने के बाद ही पूरी तस्वीर साफ हो पाएगी। विरोधी घबरा गए हैं। sachin Pilot ने भी मुख्यमंत्री Ashok Gehlot की भाषा में ही बीते साल 25 सितंबर को विधायक दल की बैठक नहीं होने और विधायकों के इस्तीफे दिए जाने की बात को इशारों में उठाते हुए व्यंग्यात्मक लहजे में जवाब दिया। पायलट ने कहा कि क्या आपने सुना नहीं, मुख्यमंत्री ने कहा है कि हमारे अंदर जो प्यार मोहब्बत है वो एक मिसाल बन चुकी है। उस प्यार मोहब्बत से विरोधी बहुत घबरा गए हैं और वैसे भी हमारे पास साथ काम करने का अनुभव भी है।
जिस तरीके के शब्दों का यूज किया गया था उस टाइम तो क्या भूल गए हैं क्या? आगे बढ़ने की कोशिश सब।
मैं समझा नहीं, दोबारा सवाल पूछो, क्या कहना चाह रहे हो?
जिस तरीके से शब्दों का यूज किया गया था मानेसर जब आप गए थे, क्या आप भूल गए या भूल के आगे बढ़ने का है?
आपने आज सुना नहीं मुख्यमंत्री ने क्या बोला? हमारे अंदर जो प्यार मोहब्बत है वो एक मिसाल बन चुकी है और उस प्यार मोहब्बत से देखकर विरोधी बहुत घबराए हुए हैं, डरे हुए हैं और पत्रकार चिंतित हैं कि अब खबरें कहाँ से बनाएँगे हम लोग। तो, तो, तो इसलिए कुछ अनुभव भी है हम लोगों का काम करने का आपस में साथ साथ। और, और सुनो, और सुनो, जहाँ तक टिकटों की बात है, जो भी घटनाक्रम पिछले वर्ष हुआ, कुछ लोगों पे पार्टी अनुशासन के आरोप भी लगे थे, उस पर कार्रवाई हुई नहीं हुई, लेकिन जिन जिन का भी प्रपोजल जो जीतने वाले उम्मीदवार थे उनका मैंने खुले मन से स्वागत किया, चाहे वो सोनिया जी की अवमानना भी अगर किसी ने करी हो उस समय, तो फिर भी हमने कहा पार्टी हित में जो है जीता हो, किसी एक भी कैंडिडेट को मैंने विरोध नहीं किया जो जीत जीतने वाला उम्मीदवार। ये इससे बड़ा, इससे बड़ा प्रमाण क्या हो सकता है आपसी प्यार मोहब्बत भाईचारे का कि हम जो जीतने वाले उम्मीदवार हैं।